नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के न्यूज़ इन फ्लैश में। चलिए आज की पहली खबर देखते हैं। Armoured Engineer Reconnaissance Vehicle, इसका निर्माण करा है कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर। आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत ये भारत का first indigenously developed next generation armed engineering reconnaissance vehicle है। तो कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर जो है उन्होंने इसे तैयार करा है। आर्मी के चीफ मनोज मुकुंद नरवणे ने इसे फ्लैग ऑफ करके इसको इंडक्ट किया है। साथ में ही Bombay engineering group in group जो कि पुणे में स्थित है। शॉर्ट में इसे ए ई आर वी कहा जाता है। इसका इंडक्शन भारतीय आर्मी के ऑपरेशंस को बूस्ट करेगा, खासकर हमारे पश्चिमी फ्रंट में। अगली खबर है NITI Aayog के बारे में। NITI Aayog ने यहाँ पर एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन करा है United Nation World Food Food Programme के साथ में। NITI Aayog ने ये जो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है ये United Nation World Food Programme के साथ में साइन करा है, जिसके चलते हुए ये मिलेट्स को अर्थात मोटे अनाज को भारत में ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर पाए। तो मोटे अनाज की मिलेट्स के अपने आप में एक उपयोगिता है। इंडिया ने 2018 में ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में भी आ, अपने मिलेट्स की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए काम किया है और साथ ही साथ लोगों में इसकी जागरूकता को बढ़ाने के लिए कदम उठाए हैं। अपने आप में आपको बता दूं कि यहाँ पे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने ये रिजोल्यूशन लिया है कि 2023 को हम इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में सेलिब्रेट करेंगे। तो उसी और ये एक महत्वपूर्ण कदम है जो कि भारत में इम्प्लीमेंटेशन की ओर है। उसके अलावा भारत में भी काफ़ी स्टेप्स लिए गए हैं। उसके अलावा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है इसमें भी मिलेट इसमें भी मिलेट्स को प्रमोट करने के लिए कदम उठाए गए हैं और मिलेट मिशन के लिए भी शुरुआत की गई है कई राज्यों में। अगली खबर है स्पोर्ट्स से। Pankaj Advani ने 11th national billiards title जीत लिया है। इन्होंने अपने पीएसपीबी टीममेट ध्रुव सीतावाल को पाँच दो से हरा के यहाँ पाँच दो से हरा के भोपाल में ये बिलियर्ड्स नेशनल टाइटल जीता है। आपको बता दूं कि ये इनका ग्यारहवां सीनियर बिलियर्ड्स टाइटल है। इसके अलावा ये 35 ओवरऑल टाइटल जीत चुके हैं। अगली खबर है एशिया चैंपियनशिप ट्रॉफी से। हॉकी की Asian Champions Trophy में भारत को Semi-Final में Japan से तीन पाँच से हार मिली है। आपको बता दूं कि रॉबिन की जो प्रीलिम्स राउंड प्रीलिम्स के राउंड्स होते हैं, लास्ट राउंड रॉबिन मैच में यहाँ पर भारत ने Japan को 6-0 से हराया था, लेकिन उसके बावजूद भी Semi-Final में Japan ने अपनी परफॉर्मेंस को बहुत अच्छे तरीके से सुधारा और भारत को यहाँ पर तीन पाँच से हराया। इसके अलावा जो दूसरा Semi-Final था इसमें साउथ कोरिया ने पाकिस्तान को छः पाँच से हराया। तो अब जो फाइनल मुकाबला है ये साउथ कोरिया और Japan के बीच होने वाला है। वही तीसरी पोजीशन के लिए अर्थात ब्रॉन्ज मेडल मैच जो है ये भारत पाकिस्तान के बीच होने वाला है। तो चलिए आज का न्यूज़ इन फ्लैश हमारा यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to lawsikho.